नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों मैं Anil चौधरी और KAZAKHSTAN से MBBS कर रहा हूं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बताऊंगा कि जो student out of India MBBS करने के लिए चाहते हैं उनके लिए दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। दोस्तों सबसे पहला जो क्वेश्चन और जिसका आंसर पाना आपको बहुत इंपॉर्टेंट है वो है कंट्री का चुनाव करना। अब आप ये सोच रहे होंगे कि कंट्री के चुनाव करने से क्या फ़र्क पड़ेगा, तो दोस्तों कुछ बिंदुओं पर अपन टिप्पणी करेंगे जिससे कि आपका माइंड सेट हो जाए। दोस्तों कई ऐसी कंट्रियां हैं जहां स्टूडेंट MBBS करने के लिए इंडिया से जा रहे हैं, लेकिन उस कंट्री का आपको ज़्यादा चुनाव करना चाहिए जिसमें इंडियन स्टूडेंट ज़्यादा हैं, क्योंकि दोस्तों हर कंट्री के अलग-अलग रूल रेगुलेशन होते हैं। अगर इंडियंस वहाँ ज़्यादा होंगे तो वहाँ आपको एक तो काफ़ी चारों इंडियंस दिखेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस, अ, बढ़ेगा। इसके साथ ही स्टूडेंट्स आपके कई ऐसे नियम उस देश को बदलने पड़ सकते हैं, जो इंडियन स्टूडेंट ज़्यादा हों तो उनके अकॉर्डिंग ढलना पड़ सकता है पूरा माहौल। अभी आप देख लो, अगर अपन कोई सिस्टम चालू कर रहे हैं, अगर उसमें बाहर के लोग एक दो आए तो अपन उतना ध्यान नहीं देंगे, लेकिन बाहर के लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है तो दोस्तों कुछ रूल्स उनके अकॉर्डिंग हमको हैंडल करने पड़ेंगे। इसके अलावा दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट ये, आप उस कंट्री का चुनाव कीजिए जहाँ, या फिर आप उस जगह से MBBS कीजिए जहाँ से दिल्ली या मुंबई, जहाँ भी इंडिया में अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है, तो उस जगह भी आपका अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट हो। मैंने अक्सर स्टूडेंट्स को देखा है कि दोस्तों अपन क्या पैसे के लालच में या कोई एजेंट या कोई कंसल्टेंसी आपको भेजती है, दस बीस पचास हज़ार रुपये का लोभ कर जाते हैं। इसके अलावा अपन वहाँ अदर कंट्री में एडमिशन तो ले लेते हैं, लेकिन वहाँ अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट उस सिटी में ना होने के कारण आप दूसरी सिटी में लैंड होते हो। उसके अलावा दोस्तों आपको दस बारह घंटे का ट्रेन का सफ़र करना पड़ता है अदर कंट्री में, जो दोस्तों मुझे तो अच्छा नहीं लगता। इसलिए आप उस कंट्री का चुनाव करो जहाँ पर डे कम से कम एक फ़्लाइट हो। अगर पर डे ना हो सको तो दोस्तों कम से कम हफ्ते में तीन या चार फ़्लाइट का अरेंजमेंट होना चाहिए, जिससे आने जाने में आपको प्रॉब्लम ना हो। एक्चुअली दोस्तों पाँच साल का बहुत लंबा ड्यूरेशन है। कई बार दोस्तों ऐसा भी हो जाता है आपके परिवार में शादी हो या फिर कोई ऐसी घटना दुर्घटना हो जाए जो आपको इमीडिएटली आना पड़े, तो आप दोस्तों, अ, लगभग चौबीस घंटे के अंदर आ सकें, वरना कई मोमेंट ऐसे आएंगे कि आपकी प्रेजेंस होना उसमें बहुत ज़रूरी है और आप आ ही ना पाओ तो दोस्तों आपको और आपके परिवार वालों को काफ़ी नुकसान या फिर काफ़ी प्रॉब्लम्स होंगी। इसके अलावा दोस्तों कंट्री सेलेक्ट करने में सबसे मेन फैक्टर है जो एनवायरनमेंट का आपको बड़ा ध्यान रखना है, क्योंकि कई कंट्रियां दोस्तों ऐसी हैं जहां माइनस पचास, चालीस, पैंतीस, तीस तक टेम्परेचर पहुंच जाता है, जो वहां सर्वाइव करना दोस्तों स्टार्टिंग के फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में काफ़ी टफ होता है। इसके अलावा स्टूडेंट आपको ऐसी जगह का भी चुनाव करना है जो इंडिया से मैक्सिमम वहाँ की संस्कृति हो, चाहे वहाँ का ज्योग्राफी हो, चाहे दोस्तों वहाँ की, अ, भौतिक पर्यावरण वातावरण कुछ भी हो, जो इंडिया से मैक्सिमम मैच करता हो, जिससे कि आपको एक जगह से दूसरे जगह ढलने में प्रॉब्लम ना आए। इसके अलावा स्टूडेंट देखो अभी आप देख सकते हो इंडिया के उस देश से रिलेशन भी अच्छे होने चाहिए, ये सबसे बड़ा फैक्टर है। क्योंकि अभी जैसे कई कंट्री ऐसी थी, आपने कोरोना का दौर चला कि कुछ स्टूडेंट की फ़्लाइट तुरंत अरेंज कर दी गई, कुछ स्टूडेंटों को दोस्तों आने में पाँच पाँच महीने लग गए। ये डिपेंड करा है कि उस देश के हमारे देश से कैसे, ए, संबंध हैं, कैसे कॉन्टैक्ट हैं, वहाँ की एम्बेसी में अपने देश की कितनी चलती है, तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान देना है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप किसी भी एजेंट के पास एडमिशन लेने के लिए जाएं तो पहला क्वेश्चन ये ना करें कि फ़ीस कैसा है, फ़ीस क्या है, क्योंकि वो समझ जाएगा आपको इस फील्ड की कुछ भी नॉलेज नहीं है। दोस्तों ये आपका चौथवा या पाँचवें नंबर का क्वेश्चन होना चाहिए। पहला क्वेश्चन दोस्तों एजुकेशन का लेवल कैसा है, दूसरा क्वेश्चन आपका ये होना चाहिए वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है। बाकी दोस्तों फीस पे ज़्यादा ध्यान ना दें, दस पाँच बीस हज़ार रुपये पे आप गलत चुनाव ना करें, क्योंकि आपने या मैं ना बताऊं फिर भी आपको पता है कई बार ऐसा हुआ होगा कि आपके अड़ोसी पड़ोसी अरबार परिवार में कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो दोस्तों चले गए, वो एक साल दो साल बाद वापस आ गए, या फिर उनका कहीं ना कहीं कोई फॉल्ट हो गया, चाहे उन्होंने एनवायरनमेंट का फेस नहीं कर पाए हों या दोस्तों गलत एजेंट के हाथों में फंस गए हों। तो आपको कई चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत सावधानीपूर्वक फैसला लेना। दोस्तों कंट्री सेलेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसके अलावा स्टूडेंट मैं आपको बता देता हूं कि कंट्री का एक इतना बड़ा रोल होता है, क्योंकि कई बार ऐसी जगह चले जाते हो वहाँ इंडियन स्टूडेंट ही नहीं, दोस्तों आपका मन भी नहीं लग पाएगा, आपके अकॉर्डिंग वहाँ एजुकेशन का लेवल भी चेंज नहीं होगा। इसके अलावा स्टूडेंट आपको आने जाने में बड़ी समस्या होगी, तो आप कंट्री का चुनाव बहुत अच्छे से करें। इसके अलावा स्टूडेंट मैं भी KAZAKHSTAN से MBBS कर रहा हूँ, अगर इसके रिगार्डिंग अगर आपको और ज़्यादा नॉलेज चाहिए तो मैं अपना नंबर स्क्रीन पर दे सकता हूँ, आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, seven three five seven two two one two two four. दोस्तों ये मेरा नंबर है, व्हाट्सएप नंबर है। अभी आप इस पर मैसेज करके मेरे से जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, क्योंकि मैं ये नहीं बता सकता आप स्टूडेंट हो, आपके मन में कौन-कौन से सवाल चल रहे हैं। दोस्तों एक छोटी सी वीडियो में सब कुछ बताना असंभव है, तो आप पर्सनली इस पर बात कर सकते हैं, मैं आपको अच्छे से गाइड करूंगा। दोस्तों अब मैं नई वीडियो लेके आऊँगा कि कैसे आपको जाना है, क्या करना है, किसके थ्रू जाना है, कैसे पासपोर्ट अप्लाई करना है, कैसे वीज़ा अप्लाई करना है, कितनी फीस में हो जाएगा, क्या ड्यूरेशन रहेगा, मैस का हॉस्टल का क्या सिस्टम है। अभी अपन दोस्तों इसी टॉपिकों पे नेक्स्ट बाय नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करते रहेंगे। अगर अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े तो दोस्तों जुड़ जाइए, जिससे कि आपको हर तरीके की अपडेट मिल सके। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। आज के लिए इतना। जय हिंद, जय भारत।